तो आज हम लोग जानेंगे इस वीडियो में कि urine culture and sensitivity test का रिपोर्ट जो है वो कैसे आप समझेंगे इजी वे में, वो मैं आपको बताऊंगा कि यूरिन कल्चर का टेस्ट रिपोर्ट आपको कैसे समझना। और साथ साथ जो है इसमें मैं ये भी बताऊंगा कि urine culture test क्या होता है और क्यों किया जाता है, और इसका जो है क्या कॉस्ट होता है, और इसका रिपोर्ट कितने दिन में मिलता है, और इसका जो है sample कैसे और कब देना चाहिए, तो ये सब सारी चीज़ें जानेंगे हम। तो पहले जानते हैं कि urine culture and sensitivity test क्या होता है और क्यों किया जाता है। तो urine culture test जो होता है और सेंसिटिविटी टेस्ट, ये urinary tracrinfection यानी कि यूरिन में जब कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन या कोई फंगल इन्फेक्शन हो जाता है तो उसका पता लगाने के लिए urine culture test किया जाता है। तो urine culture test कब कराया जाता है या कौन से सिम्टम्स में urine culture test कराया जाता है, तो जैसे कि पेशाब में जलन होना, पेशाब करते टाइम दर्द होना, बार बार पेशाब आना, या तेज़ पेशाब महसूस होने के बाद भी थोड़ा पेशाब होना, जैसे कि पेट दर्द, बुखार, बदबूदार पेशाब, ये सब कुछ सिम्टम्स होते हैं जिसमें urine culture test कराया जाता है या यूटीआई इन्फेक्शन का जो है आशंका रहती है इसमें सिम्टम्स में। तो जो urine culture and sensitivity test होता है ये दो पार्ट में होता है, एक यूरिन कल्चर और होता है एक सेंसिटिविटी टेस्ट। तो जो इसका जो है sample जो होता है यूरिन कल्चर का, वो सुबह का पहला मॉर्निंग यूरिन sample देना होता है, मिड स्ट्रीम यूरिन। तो इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया हूँ यूरिन कल्चर आपको sample कैसे देना है, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है वो आप देख सकते हो वहाँ पर कि sample आपको कैसे देना है। और इसका जो रिपोर्ट है वो अड़तालीस घंटे बाद यानी कि दो से तीन दिन बाद इसका रिपोर्ट मिल जाता है। और इसका जो कॉस्ट है वो छः सौ से नौ सौ रुपये तक का इसका आ जाता है urine culture test का। तो urine culture test जो होता है वो दो पार्ट में होता है, यूरिन कल्चर और एंटीबायोटिक सेंसिटिविटी टेस्ट। तो जो urine culture test, urine culture होता है उससे कल्चर टेस्ट होता है, उससे हमें पता चलता है कि यूरिन में बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या नहीं है, और यदि है तो कौन सा बैक्टीरियल इन्फेक्शन है और उस बैक्टीरिया का कितना लोड है, यानी कि कितने अमाउंट में वो बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है। और जो सेंसिटिविटी टेस्ट होता है इससे ये पता चलता है कि उस इन्फेक्शन में कौन सा एंटीबायोटिक जो है वो काम करेगा, कौन सा एंटीबायोटिक काम नहीं करेगा। तो वो एंटीबायोटिक का कौन सा मेडिसिन उसको दे सकते हैं, इसका पता लगाने के लिए सेंसिटिविटी टेस्ट किया जाता है। तो इसमें जो है urine culture test का समझने के लिए हमें तीन चार चीज़ें समझने की ज़रूरत होती है। जैसे कि कॉलोनी काउंट होता है कि इसमें कॉलोनी काउंट जो है वो समझने की ज़रूरत होती है, और इसमें होता है सेंसि सेंसिटिव जो लिखा रहता है उसका मतलब समझने की ज़रूरत है, और हमें जो है रेसिस्टेंस का मतलब समझने की ज़रूरत है, और जो है ये जो आपको इंटरमीडिएट लिखा हुआ उसका समझने की ज़रूरत है, और ये जो आपका जो एम आई सी नंबर है, हाँ एम आई सी जो है इसका मतलब समझने की ज़रूरत है, तभी हम रिपोर्ट समझ पाएंगे कि क्या आता है। तो यदि किसी के रिपोर्ट में यदि कॉलोनी काउंट जो है वो दस हज़ार सी एफ यू पर एम एल से नीचे है, सी एफ यू का मतलब होता है colony forming units per M L, तो यदि दस हज़ार से कम है कॉलोनी काउंट तो वो जो रिपोर्ट है उसका नेगेटिव माना जाता है, यानी कि उसमें जो है यूटीआई पॉजिटिव नहीं, उसको यूटीआई नेगेटिव माना जाता है, यानी कि उसके अंदर माना जाता है कि कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं है।
यानी कि उसके अंदर इन्फेक्शन, बैक्टीरिया का ग्रोथ तो हुआ है उसके कल्चर में, लेकिन जो है वो जो ग्रोथ है वो नॉर्मल कंटामिनेशन के वजह से, जैसे यूरिन सैंपल देते टाइम या लेबोरेटरी में टेस्ट परफॉर्म करते टाइम कुछ कंटामिनेशन आ जाए तो उसके वजह से जो है ये ग्रोथ होता है, तो वो जो है नेगेटिव माना जाता है। लेकिन यदि जो है कॉलोनी काउंट एक लाख से ऊपर हो सी एफ यू पर एम एल, यानी कि तो वो जो है वो पॉजिटिव माना जाता है, उसको यूटीआई जो है उसको पॉजिटिव माना जाता है, कि बोला जाता है कि उसको यूटीआई पॉजिटिव है, उसके अंदर यूटी यूरिनरी इन्फेक्शन होता है। यदि कॉलोनी काउंट दस हज़ार और एक लाख के बीच में हो तो इसको जो है इंटरमीडिएट माना जाता है, यानी कि उसको मॉडरेट ग्रोथ माना जाता है। उसको माना जाता है कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन तो है लेकिन वो ज़्यादा अमाउंट में नहीं है, वो नॉर्मली उसको वैसे भी ट्रीट करके ठीक किया जा सकता है बिना मेडिसिन के भी, या जो भी डॉक्टर अपना होता है, लेकिन उसको इंटरमीडिएट माना जाता है। तो ये डॉक्टर लाल का हमारे पास रिपोर्ट है, नेगेटिव रिपोर्ट है। तो ये जो है क्या लिखा हुआ है इसमें, इसमें लिखा हुआ है नो एरोबिक पायोजन जो है ऑर्गेनिज्म सीन आफ्टर जो है 48 आवर्स, यानी कि 48 आवर्स के बाद भी जो है 37 डिग्री टेम्परेचर पर रखने पर जो है इसको कोई ग्रोथ नहीं आया। इसका मतलब ये जो है नेगेटिव है, इसके अंदर कोई भी है urine infection नहीं है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं है, तो इसलिए इसका जो है कल्चर टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जिसका यूरिन कल्चर पॉजिटिव होता है, जिसमें ग्रोथ आता है, उसी का सेंसिटिविटी टेस्ट करते हैं। यदि किसी में ग्रोथ नहीं आया तो उसको सेंसिटिविटी टेस्ट नहीं करते हैं। और ये जो है इसमें भी यही निगेटिव रिपोर्ट है, इसमें लिखा हुआ है no growth of aerobic pyogen organism after 48 hours of incubation, यानी कि 48 आवर्स के बाद भी इसमें कोई ग्रोथ नहीं आया, इसका मतलब ये जो है ये नेगेटिव रिपोर्ट है, इसके अंदर कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं है। अब जो है हमारे पास जो है रिपोर्ट है, जैसे अब देखिए, अब सस्टिबल, जैसे मैंने पहले बताया कि सेंसिटिव, रेसिस्टेंस और इंटरमीडिएट का मतलब समझना होगा तभी हम रिपोर्ट समझ पाएंगे। तो जो जो एंटी सेंसिटिविटी टेस्ट होता है उसमें दो प्रकार का, उसमें जो है वो जो है एंटीबायोटिक का पता लगाया जाता है कि कौन सा एंटीबायोटिक जो है वो इफेक्टिव है, कौन सा एंटीबायोटिक इनफेक्टिव है। तो जहाँ पर सेंसिटिव, जहाँ पर जो है सेंसिटिव लिखा होगा या सस्टिबल लिखा होगा या किसी किसी लैब में जो एस बी लिखा रहता है, तो इसका मतलब वो होता है कि जो है मतलब वो होता है कि जो एंटीबायोटिक जो है यदि उसके शरीर में वो एंटीबायोटिक मौजूद हो तो बैक्टीरिया का ग्रो जो है वो नहीं कर सकते, यानी कि वो बैक्टीरिया उसके शरीर में जो है काम कर सकता है, इफेक्टिव है उसके उस इन्फेक्शन में। तो सस्टिबल का मतलब वो होता है कि जो है वो बैक्टीरिया उसके शरीर में इफेक्टिव है उस इन्फेक्शन में। जो रेसिस्टेंस होता है वो किसी किसी लेबोरेटरी में आर भी लिखा होता है, तो इसका मतलब होता है कि जो वो एंटीबायोटिक है यदि उसके शरीर में मौजूद भी हो तो वो जो बैक्टीरिया का ग्रो को रोक नहीं सकता है, वो बैक्टीरिया ग्रोथ हो सकता है, यानी कि वो जो बैक्टीरिया उसके शरीर में काम नहीं करेगा। रेसिस्टेंस मतलब उसको रोकेगा, उस ग्रोथ को जो नहीं रोक सकता है उसको, रेसिस्टेंस का मतलब वो होता है। जो इंटरमीडिएट होता है उसका मतलब होता है कि जो आ, उसको जो है वो हाई डोज में एंटीबायोटिक की ज़रूरत है, जिस एंटीबायोटिक के आगे लिखा रहेगा इंटरमीडिएट वो हाई डोज एंटीबायोटिक की ज़रूरत होती है वो। और जो होता है मिनिमम इनहिबिटरी कंसंट्रेशन होता है उसका मतलब होता है एमआईसी, जो एमआईसी होता है उसका मतलब होता है मिनिमम इनहिबिटरी कंसंट्रेशन, यानी कि जो आ, मतलब एंटीबायोटिक का एक लोएस्ट अमाउंट यानी कि लोएस्ट कंसंट्रेशन जो उस बैक्टीरिया के ग्रोथ को रोक सके, तो वो होता है मिनिमम इनहिबिशन कंसंट्रेशन, वो माना जाता है। तो ये हमारे पास जो है क्या लेबोरेटरी जो है लैब टेस्ट का रिपोर्ट है यूरिन कल्चर का। तो इसमें देखिए ये जो टेस्ट होता है, ये यहाँ से जो यहाँ से जो है ये ये जो है क्या है, ये ये यूरिन कल्चर, ये कल्चर होता है। और ये जो है आपका, ये जो है ये एंटीबायोटिक टेस्ट होता है, यानी कि सेंसिटिविटी टेस्ट होता है। तो यहाँ पर जो है ये आपको देख रहे हैं कि ये क्या लिखा हुआ है, यूरिन कल्चर का ये जो कॉलोनी लिखा हुआ है, यहाँ पर देखिए कॉलोनी एक लाख से जो है ज़्यादा है, तो इसका मतलब जो है क्या यूटीआई पॉजिटिव है। ये कॉलोनी काउंट एक लाख से ज़्यादा होता है तो यूटीआई पॉजिटिव होता है। तो कॉलोनी काउंट इसमें एक लाख सी एफ यू पर एम एल है से ज़्यादा है, तो ये कॉलोनी ये क्या है, पॉजिटिव है यूटीआई। और कौन सा पॉजिटिव है, कौन सा बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, तो प्रोटियस का माइक्रो ऑर्गेनिज्म ये, और ये जो है ये और ये जो बैक्टीरिया पॉजिटिव है, इसमें बैक्टीरिया का नाम का पता चल गया। और ये जो होता है ये हमारा ये एंटीबायोटिक होता है, और ये है ये होता है सेंसिटिव और रेसिस्टेंस का है, मतलब होता है कि ये एंटीबायोटिक काम करेगा या नहीं करेगा। तो जिसके आगे सेंसिटिव लिखा रहता है वो एंटीबायोटिक उसमें काम करेगा, और जिसके आगे रेसिस्टेंस लिखा रहता है इसका मतलब वो एंटीबायोटिक उसमें काम नहीं कर सकता है, यानी कि वो उसको ग्रोथ को रोक नहीं सकता। जो ये जो एम आई सी नंबर होता है, ये एम आई सी नंबर ये ये बताता है कि जो वो एंटीबायोटिक जो है वो कितने अमाउंट में उसके अंदर मौजूद होने पे जो है वो एंटीबायोटिक काम कर सकता है। तो ये होता है। तो जैसे कि जिसका कम होगा, मतलब एम आई सी नंबर जिसका कम होगा वो एंटीबायोटिक उतना ही अच्छा उसके शरीर में काम करेगा। तो एम आई सी नंबर जितना कम होगा वो उतना ही अच्छा होता है। जिसका एम आई सी नंबर ज़्यादा होता है इसका मतलब वो एंटीबायोटिक उतना ही इनफेक्टिव होता है, यानी कि उस एंटीबायोटिक को उतना ही हाई डोज की ज़रूरत पड़ेगी। तो जैसे कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है एक सौ अट्ठाईस, यहाँ पर देखिए जो है क्या लिखा हुआ है एक सौ अट्ठाईस और तीन सौ बीस है। इसका मतलब ये जो दोनों एंटीबायोटिक है इसको हाई डोज एंटीबायोटिक की ज़रूरत पड़ेगी, और ये दोनों रेसिस्टेंस है तो हाई डोज एंटीबायोटिक की ज़रूरत पड़ेगी। तो अब अब नेक्स्ट रिपोर्ट हम देखते हैं। तो इसमें भी ये तो क्या लिखा हुआ है, ये कॉलोनी काउंट जो होता है, ये कॉलोनी काउंट, ये देखिए कॉलोनी काउंट जो है ये क्या है एक लाख से ज़्यादा है। और जो ऑर्गेनिज्म है इकोलाई का, ये इकोलाई पॉजिटिव, यानी कि बैक्टीरिया का नाम पता चल गया इकोलाई पॉजिटिव है, और urinary tract infection है क्योंकि एक लाख से ज़्यादा कॉलोनी काउंट है। और ये जो एंटीबायोटिक है यहाँ पर ये देखिए एंटीबायोटिक, ये क्या है एम्पीसिलिन जो है रेसिस्टेंस, यानी कि एम्पीसिलिन उसमें काम नहीं करेगा, यानी काम करेगा भी तो उसको हाई डोज की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि बत्तीस से ज़्यादा कंसनट्रेशन है इसका। और इसमें देखिए कुछ सेंसिटिव है कुछ रेसिस्टेंस है, जैसे एमिकासिन है सेंसिटिव है, हाँ, और जिसके सिप्रोफ्लोक्सिन जो है, ये देखिए सिप्रोफ्लोक्सिन जो है क्या इंटरमीडिएट, यानी हाई डोज इंटरमीडिएट की जरूरत होती है। और यहाँ पर देखिए एम आई सी नंबर जिसका ज़्यादा होगा है वो इतना ही इनफेक्टिव एंटीबायोटिक होगा, और जिसका कम होगा इसका मतलब वो इतना ही इफेक्टिव होगा। तो ये हमारे पास डॉक्टर लाल का भी ये रिपोर्ट है, तो इसमें भी सेम है कि इसमें देखिए क्या लिखा हुआ है, तो इसमें जो है ये क्या है एक लाख से ज़्यादा एंटीबायोटिक है, सॉरी कॉलोनी काउंट एक लाख से ज़्यादा है, और जो ऑर्गेनिज्म का नाम है वो भी है प्रोटियस ऑर्गेनिज्म है, और ये सेंसिटिव रेसिस्टेंस लिखा हुआ है एंटीबायोटिक का। तो आप समझ गए होंगे कि सेंसिटिव का मतलब क्या होता है कि जो सेंसिटिव होगा वो एंटीबायोटिक काम करेगा, जो रेसिस्टेंस होगा वो एंटीबायोटिक काम नहीं करेगा, और हाई डोज एंटीबायोटिक की जरूरत पड़ेगी उसको। कॉलोनी काउंट यदि एक लाख से ज़्यादा हो तो जो है वो पॉजिटिव माना जाता है, कॉलोनी काउंट एक लाख से नीचे हो तो पॉजिटिव नहीं माना जाता है। ये था हमारा एंटीबायोटिक एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस कल्चर।